नमस्कार, वेलकम, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आचार्य सूरज शास्त्री। आज मैं बात करूंगा कि अक्सर लोगों के बीच में एक प्रश्न होता है कि हमें जो चीज़ें प्राप्त होनी चाहिए थी या हमारे अंदर जो क्षमता है, हमारी जो कैपेसिटी है, वो चीज़ें हमें लाइफ में प्राप्त क्यों नहीं होती। अर्थात आपकी जो शिक्षा है या फिर आपके अंदर जो कला है किसी भी क्षेत्र में आगे बढ़ने की, उसे सही दिशा नहीं मिल पाती है, या कहें तो आप जितने परिश्रम करते हैं उस अनुपात में आपको लाभ या सफलता क्यों नहीं मिलती। हम इसी विषय पर बात करेंगे। हमारे सामने एक बहुत ही अच्छी मेल हथेली है, हम इस पर जाते हैं तो देखें, जब आप सफलता की बात करते हैं, बात कर रहे हैं हम सूर्य रेखा की, ये है सफलता का कारक। मैं थोड़ा सा इस हथेली को जूम करूं तो चीज़ें और भी आपको अच्छे से पकड़ में आएगी। ये देख, यहाँ पर हम देखें, ये अवस्था बताता है कि सूर्य पर्वत यहाँ सामान्य अवस्था में है। यदि ये उभार लिया हुआ इस प्रकार का पर्वत है तो हम इसे मानते हैं कि पर्वत उन्नत अवस्था में है, पुष्ट अवस्था में है। परंतु पर्वत इस प्रकार का हो तो हम मानते हैं पर्वत सामान्य अवस्था में है। और इस प्रकार का दबा हुआ यदि स्थिति प्राप्त हो तो हम मानते हैं कि पर्वत सामान्य से कमजोर अवस्था में है आपका। तो सूर्य पर्वत सामान्य अवस्था में है, परंतु यदि आपकी सूर्य रेखा लंबी होती है तो आपको उन्नति अच्छी मिलती है। इनके हथेली में देखते हैं तो सूर्य रेखा इतनी छोटी सी दिख रही है, स्पष्ट रूप से जो दिख रहा है वो काफ़ी छोटी सी दिख रही है। ऐसे स्थिति में क्या होता है कि इनके अंदर में जो प्रतिभा है, जो इनके अंदर में क्षमता है, उस अनुपात में इन्हें उन्नति नहीं मिल पाती। या एक तरह से कह लें, ये जितना परिश्रम कर रहे हैं, या इनके अंदर हो सकता है कि किसी विशेष क्षेत्र में कोई कला हो, कोई चीज़ें जानते हो, विशेष जानते हो, परंतु वो चीज़ें जो इनको प्राप्त होनी थी, जो प्रतिष्ठा मिलना था, जो मान मिलना था, जो सम्मान मिलना था, जो धन मिलना था, जो सफलता, जो संपत्ति मिलनी थी, वो चीज़ें कहीं ना कहीं दूर रह जाती है। ऐसी स्थिति को दिखाता है। तो यहाँ ये चीज़ें दिख रही है कि या छोटी रेखा है तो ऐसे व्यक्ति को सफलता काफ़ी परिश्रम के बाद प्राप्त होती है, या कहें तो थोड़ी उम्र निकल जाने के बाद यहाँ अच्छी सफलता सूर्य रेखा छोटी अवस्था में देता है। यहाँ देख रहे हैं कि सूर्य रेखा से एक रेखा आपको इस प्रकार से दिखेगी, यह ट्रायंगल नुमा चिन्ह बना रही है। तो ये त्रिभुज नुमा चिन्ह ये बतलाता है कि जातक के अंदर में कुछ विशेष प्रतिभा है। जातक के अंदर में किसी न किसी क्षेत्र में, चाहे ये बिजनेस के क्षेत्र में हो, एजुकेशन के क्षेत्र में हो या किसी वर्किंग क्षेत्र में हो, कोई न कोई विशेष कला या प्रतिभा रहती है। उस प्रतिभा के दर पे ऐसे जातक जीवन में को आगे बढ़ने में अच्छा खासा अच्छा खासा लाभ भी होता हुआ दिखता है। अब देख रहे हैं कि ये रेखा कुछ इस प्रकार से जा तो रही है, परंतु इसे ऐसा लग रहा है कि सूर्य रेखा को ये काट रही है। तो ये आपकी जो, ये जो कट जाना, आपके सूर्य रेखा का जो ये कट हो रहा है, कट का अर्थ होता है कि आपके उन्नति, प्रगति और सफलता में कहीं ना कहीं बाधा उत्पन्न होगा, समस्या उत्पन्न होगा या संघर्ष के बाद आपको सफलता मिलेगी। ये चीज़ें दिख रही है। अब देखिए यहाँ एक विद्या रेखा दिख रही है, ये देखिए, जिसे विद्या रेखा या ज्ञान रेखा भी बहुत लोग कहते हैं। ये रेखा, ये रेखा, ये विद्या रेखा, ये रेखा बतलाती है कि जातक के पास में विद्या है, ज्ञान है। ज्ञान और विद्या की तुलना हम एजुकेशन, कॉलेज या यूनिवर्सिटी के एजुकेशन से हम इसकी तुलना नहीं करते। कोई व्यक्ति यदि निरक्षर भी हो तो काफ़ी ज्ञानवान और जानकार व्यक्ति या कहे तो होशियार व्यक्ति हो सकता है, काफ़ी नॉलेज वाला व्यक्ति हो सकता है। यदि उसने कॉलेज नहीं भी गया हो, आपने देखा होगा बहुत लोग बहुत कला में माहिर होते हैं। तो उस प्रकार की स्थिति उत्पन्न करता है कि ऐसे जातक के पास विद्या होती है, गुण होता है, विशेषकर ऐसे जातक का सजेशन बहुत सटीक होता है। यदि ये जातक किसी भी चीज़ का पूर्वानुमान लगा के किसी को सजेशन देते हैं तो वो सजेशन सटीक निकलने का बहुत बहुत संभावना रहती है। अब आइए, ये तो था इनका सूर्य रेखा। हम जब इनकी शनि पर्वत को देख रहे हैं तो शनि पर्वत थोड़ा सा यहाँ दबा हुआ है, अर्थात थोड़ी सी कमजोर स्थिति में। भाग्य रेखा यहाँ से बिल्कुल निर्बाध रूप से आई है, शनि पर चली गई है और शनि पर कई एक रेखाएं दिख रही है। रेखाएं कई एक दिखना कहीं ना कहीं ये दिखला रहा है कि व्यक्ति के अंदर धन कमाने की ललक बहुत अधिक है। रेखा जितनी अधिक संख्या में शनि पर बढ़ती है, व्यक्ति के अंदर धन को बनाने के ललक उतने अधिक होते हैं, या ये रेखा स्पष्ट होने पर व्यक्ति को आय के स्रोत एक से अधिक बनते हैं। जब हम आय की स्रोत कहते हैं तो देखें इनकी हथेली में आय के स्रोत कितने बन रहे हैं। एक देख लीजिए, एक बढ़िया आय का स्रोत इनको करीब करीब ये देखिए शनि की ओर जाता हुआ दिख रहा है। दूसरा एक आय का स्रोत यहीं से निकला है, कुछ इस प्रकार से ये भी शनि की ओर जा रहा है। ये एक दूसरा बढ़िया स्रोत दिख रहा है। तीसरी रेखा जो प्रतिभा की रेखा आगे बढ़ने का प्रयास कर रही है, परंतु मस्तिष्क रेखा पे जाके रुक रही है। कालांतर में यदि ये रेखा इस प्रकार से सूर्य में चली जाती है तो जातक अच्छा खासा बड़ा सफलता अपने क्षेत्र में जरूर प्राप्त करेगा। जिस भी क्षेत्र में ये जातक वर्क करते हैं उस क्षेत्र में ये बड़ी सफलता को दिखा देगा। साथ में हम देख रहे हैं कि एक रेखा यहाँ से देखिए इस प्रकार से जा रही है, ये।
इस रेखा को हम व्यवसाय की रेखा कहते हैं। इस रेखा को बिजनेस माइंडेड व्यक्ति की रेखा कहते हैं। ये रेखा बताती है कि व्यक्ति को व्यवसाय में विशेष अभिरुचि रहेगी और अच्छी सफलता भी यहाँ मिलेगी। इन चीज़ों को ये बता रहा है। मैं थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ तो चीज़ें और भी स्पष्ट हो जाएगी। जब हम व्यवसाय की बात करते हैं तो बुध पर्वत को हमें अवश्य देखना चाहिए। बुध पर्वत अच्छे अवस्था में है, अर्थात व्यक्ति अच्छा बिजनेस बिजनेसमैन सिद्ध हो सकता है। बुध पर्वत पर दो रेखाएं बहुत ही स्पष्ट दिख रही है, जो ये बताता है व्यक्ति मल्टीटास्किंग हो सकते हैं, अर्थात व्यक्ति के अंदर में कहीं ना कहीं एक से अधिक क्षेत्र के विषय में नॉलेज, अर्थात दो चार क्षेत्र के विषय में इनको अच्छा खासा नॉलेज हो सकता है। मतलब एक तरह से देखें तो किसी भी फील्ड में ऐसे व्यक्ति सेट हो सकते हैं। कोई क्षेत्र में हो वहाँ ये व्यक्ति सेट हो सकते हैं, मल्टीटास्किंग हो सकते हैं। साथ में बात करने की कला, वाक कला ऐसे व्यक्ति के अंदर अच्छी होती है। मैनेजमेंट अच्छा होता है, लोगों को संचालन करने का क्षमता अच्छा होता है। इनकी कनिष्ठिका उंगली को जब हम देखते हैं तो देखें कनिष्ठिका उंगली करीब करीब इसके बराबर है, ये देख लीजिए इस पर्व के बराबर। ये चीज़ें बताती है कि व्यक्ति मल्टीटास्किंग होगा, व्यक्ति में बात करने की कला होगी, व्यक्ति में अपना कार्य निकालने की क्षमता होगी, किस प्रकार से सामंजस्य बना के लोगों से डील करना है, लोगों से कार्य निकालना है, अच्छे मैनेजमेंट कर्ता के रूप में वर्क को करना है, ये चीज़ें इनकी कनिष्ठिका उंगली यहाँ बिल्कुल स्पष्ट रूप से दिखा रही है। अब हम पर्वत में देखें तो इनके हथेली में ये देखिए मंगल, ये यहाँ पर उभार लिया हुआ दिख रहा है, निम्न मंगल, और ये बाह्य मंगल थोड़ा सा विस्तृत है, मतलब फैला हुआ है, अर्थात ये दो मंगल की अवस्था इनके हथेली में अच्छी पोजीशन पर है। कहने का अर्थ है कि ये भूमि से जुड़ी चीज़ों में इनको व्यवसाय में लाभ हो सकता है, क्योंकि मंगल भूमि का कारक है, इस क्षेत्र से इनको यहाँ लाभ होने की संभावना दिख रही है। इनके चंद्र पर देखें तो आपको कई एक रेखाएं ये देखने को मिलेगी, ये देख लीजिए कई एक रेखाएं। इस प्रकार की रेखाएं यदि किसी के चंद्र पर आती है, इसको हम यात्रा की रेखा के रूप में जानते हैं। ऐसे लोगों को दूर का धन आने की संभावना होती है, निवास स्थान से दूर जाने की संभावना, या नज़दीक रह के भी कहीं ऐसा वर्क करे कि दूर से इनका कारोबार चलता रहे, कहीं सामान को भेजना है, कहीं दूर से लाना है, उसमें व्यवसाय करना, इस प्रकार की स्थिति भी ये दिखलाता है। ऐसे लोग जन्म स्थान से दूर जाके भी बस जाते हैं। विशेषकर इस प्रकार की रेखा लाइफ line से यदि निकलती है तो ऐसे लोग को यदि जीवन में अच्छी उन्नति प्रगति चाहिए तो अपने निवास स्थान से दूर जाके बसने पर इनको अच्छा खासा सफलता मिलते हुए दिखता है। कुल मिला के देखें तो इस हथेली में स्थिति बहुत ही अच्छी और शुभ है। मिलते हैं अगले अंक में। आज के अंक में इतना ही। धन्यवाद।